Hey everyone, welcome back to our channel. कैसे हैं आप सभी लोग? आई होप सो आप सभी अच्छे होंगे और स्वस्थ होंगे। तो ये केक मैंने अपने भाई के एनिवर्सरी के लिए बनाया था, जैसा कि मैंने पहले ही आपको बताया था, और आप लोगों ने इस केक को बहुत ही ज़्यादा अपना प्यार दिया, सपोर्ट दिया। तो आज का वीडियो इसी पर आधारित है कि ये केक कैसे बनता है, इसका आइसिंग हम लोग कैसे करेंगे। तो चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे चॉकलेट स्पंज बना लिया है। मैं अधिकतर करके चॉकलेट फ्लेवर ही बनाती हूँ, क्योंकि मेरे घर में सारे लोग जितने भी हैं वो चॉकलेट फ्लेवर ही पसंद करते हैं, इसीलिए मैं अंदर का जो टेक्सचर है चॉकलेट ही रखती हूँ। और सबसे पहले मैंने इसका टॉप का लेयर को जो कट करके निकाल दिया है, ताकि मैं इसका जो टेक्सचर है बहुत ज़्यादा सॉफ्ट रखना चाहती हूँ। और इन शॉर्ट में इसीलिए मैंने टॉप लेयर एकदम हटा दिया। अब बाकी के जो बेस बचा उसमें मैंने दो टुकड़े किए हैं। और जो व्हिप क्रीम है उसे मैंने तैयार किया है। और व्हिप क्रीम में थोड़ा सा पानी का ज़रूरत पड़ता है, ठंडे के दिनों में कुछ ज़्यादा ही सख्त हो जाता है। तो जैसा कि आप वीडियो में देख रहे हैं, थोड़ा सा ताकत लगाना पड़ रहा है, तो थोड़ा सा टाइट है क्रीम, तो इसमें आप हल्का सा पानी का स्प्रे करके उसको आप सेट कर लीजिए, तो उससे आपका जो क्रीम है बहुत आसानी से स्प्रेड हो जाएगा। तो इसी तरह से अंदर में क्रीम मैंने लगाया, उसके ऊपर से चॉकलेट चिप्स डाला है और उसके बाद सेकेंड लेयर को मैंने रख दिया। इसमें जो पानी सोक कीजिएगा तो वो थोड़ा सा अच्छे से सोक कर लीजिएगा पानी में स्पंज को, ताकि स्पंज जो है उसका मॉइस्चर जो है वो बना रहे और काफ़ी खाने में वो सॉफ्ट हो। तो इस तरह से मैंने केक को अच्छे से कवर कर लिया है ऊपर नीचे, और हल्का सा क्रम कोटिंग करूँगी मैं, और क्रीम को थोड़ा सा फ्री कर रही हूँ पानी डाल के। जैसा कि मैंने पहले ही बताया, ठंडा में थोड़ा सा क्रीम हार्ड हो जाता है और गर्मी रहता है तो वो क्रीम ठीक रहता है, लेकिन जल्दी मेल्ट भी होता है, लेकिन ठंडा में जल्दी मेल्ट नहीं होता है। तो अब जैसे कि वीडियो में देख रहे हैं, मैंने थोड़ा सा टेक्सचर को लूज़ किया है, तभी जाके मैं स्प्रेड कर पा रही हूँ इसमें। और काव्या साइड में डांस कर रहा है, आप जैसा कि देख रहे थे। तो इस तरह से मैंने पाइपिंग बैग से ही कोशिश करा इस बार आइसिंग करने का। ऐसे इसलिए किया मैंने कि जो हमारा आइसिंग है, जो केक का डेकोरेशन है, अच्छे से लेयर बाय लेयर अच्छे से सेट हो जाए और एकदम क्लीन सेटअप आए और जल्दी बन जाए। जब हम लोग पाइपिंग बैग के सहायता से जब व्हिप्ड क्रीम लगाते हैं केक पे तो बहुत जल्दी से केक रेडी हो जाता है हमारा, ज़्यादा समय नहीं जाता है उसमें और इवनली लगता है। तो इस तरह से हमारा ये केक रेडी हो गया है। और साथ में यहाँ पे मैंने कुछ वाइट चॉकलेट का हार्ट बनाया है और उसे मैं साइड कॉर्नर से कट कर रही हूँ ताकि वो शार्प एजेस जो उसके आते हैं वो कट करके वो अच्छा सा शेप आए। और फिर जाके मैंने इस पर रेड कलर से इसको कलर कर दिया है और थोड़ा सा लास्ट में जाके मैं इस पर गोल्डन डस्ट इस्तेमाल करूँगी ताकि इनका जो कलर है बहुत उभर के आएगा। तो वन साइडेड मैंने हार्ट को सेट कर लिया, जैसा कि आप वीडियो में देख रहे हैं।
केक को मैं थोड़ा सा रॉयल लुक देना चाहती हूँ, इसके लिए इस पर मैं ग्लिटर अप्लाई करूँगी रेड कलर का इस स्प्रे बॉटल से। तो आपने देखा कि स्प्रे बॉटल जो है ना जो ग्लिटर्स है मैंने उससे टॉप में रखा है ऊपर तरह से और नीचे में है बॉटल का एरिया। अगर आप ऐसे करते हो तो हमारा जो ग्लिटर है बहुत अच्छे से अप्लाई होता है, स्मूथली वो बाहर निकल पाता है बॉटल से। और बाकी एरिया को आप पोंछ लीजिए, वाइप कर लीजिए ताकि वो फिनिशिंग बना रहे। तो अब देखिए मैं पाइपिंग बैग में वन साइडेड करके कलर डाल रही हूँ, वो भी रेड कलर का। मैंने रेड और वाइट का कॉम्बिनेशन रखा है इस केक का ताकि जो थोड़ा सा रॉयल और वेडिंग के लुक में आए। और क्रीम को थोड़ा पानी सहायता से मैं लूज़ कर रही हूँ ताकि उसका फ्लावर मैं आसानी से बना पाऊँ। अब पाइपिंग बैग को मैं एक ग्लास में सेट कर रही हूँ ताकि हमारा जो क्रीम है इसमें अच्छे से फील हो सके। तो एक साइड मैंने वो कलर डालने के बाद इसमें क्रीम को ऐसे डाल दिया है और यहाँ पे मैंने लिया है रोज़ बनाने वाला नोज़ल। तो उसकी सहायता से मैं इस पर रोज़ बनाऊंगी, कुल पाँच या छः करके रोज़ बनाऊंगी, बड़ी छोटी साइज़ के करके। और इस तरह से एक साइड में हमारा हार्ड चॉकलेट रहेगा और दूसरी साइड में जो है हमारा क्रीम वाली जो फ्लावर है ये रहेगी। तो इसी तरह से मैंने और इसको चाकू की सहायता से ही मैंने इस पर सेट कर लिया है। जितने बार मैंने फ्लावर बनाया है उतने बार फ्लावर बनाने के बाद मैंने केक के ऊपर थोड़ा सा उसका हाइट बढ़ाया क्रीम डाल के। उसके बाद उस पर मैंने केक जो हमारा फ्लावर है उसे सेट किया है। उससे क्या होता है कि हमारा जो ये फ्लावर है उसको कुछ हाइट मिल जाता है और देखने में वो खूबसूरत लगता है। मैं थोड़ा सा जूम करके आपको दिखा देती हूँ कि फ्लावर मैं कैसे बना रही हूँ। तो ये देखिए, इससे ज़्यादा मैं नहीं कर पा रही हूँ। तो होप सो गाइज़ आप समझ पा रहे होंगे। मैं कोशिश करूँगी आगे जाके कि मैं सिर्फ फ्लावर सब पे कोई वीडियो बनाऊँ ताकि आपको समझने में दिक्कत ना हो। और बहुत ही इजी तरीका है, इससे हमारा जो फ्लावर है काफ़ी सुंदर बन जाता है। बहुत ही इजी ट्रिक्स हैं, तो आप ज़रूर बनाएं। तो इस तरह से मैंने इतने सारा फ्लावर बना लिया है
और उसे केक पे अच्छे से मैंने सेट कर लिया है। साथ में मैंने थोड़े से क्रीम में ग्रीन कलर मिलाया है और रोज़ के अगल बगल मैं लीफ बना रही हूँ ताकि जो हमारा रोज़ है और उभर के आए, क्योंकि बिना पत्तों का फ्लावर तो बिल्कुल अच्छा नहीं लगता। और आप देख रहे होंगे कि कितना लुक से इसका बढ़ गया है। साथ ही साथ मैंने कुछ पर्ल और गोल्डन डस्ट इस्तेमाल किए हैं, जैसा कि आप वीडियो में आपको नज़र आ रहा होगा। तो होप सो गाइज़ आपको हमारा ये क्रिएशन पसंद आया होगा। अगर आपको हमारा ये क्रिएशन पसंद आया है
तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और अपने फ्रेंड और फैमिली में शेयर करना बिल्कुल नहीं भूलिए। तब तक के लिए टेक केयर, बाय, जय माता दी।